એક્ટર સુશાંત સિંહની આત્મહત્યાએ આખા દેશને શોકમાં મૂકી દીધો છે અને બીજી બાજુ ધોરણ દસ અને બારનું પરિણામ જાહેર થયું છે, તો આવા સમયે ઘણા વિદ્યાર્થીઓનું નબળું પરિણામ આવવાથી હતાશ થઈ જતા હોય છે અને આત્મહત્યાનું પગલું ભરી લેતા હોય છે. ત્યારે આજે અમે એક એવા મહાનુભાવ સાથે આપને મળવા જઈ રહ્યા છીએ જેમને પણ એકવાર પોતાની જિંદગીથી કંટાળી આત્મહત્યાનું વિચાર્યું હતું, પરંતુ તેમણે પોતાનો વિચાર બદલી લીધો હતો અને આજે એક કંપનીમાં CEO છે. તો આવો જાણીએ આપણે અનિલ ચુંચના જીવનની કેટલીક રસપ્રદ વાતો.
नमस्कार, मेरा नाम अनिल चुंच है। मैं CEO हूँ पेगासस ग्रुप का। विजुअल ऑटो लिंक करके जो है ये हमारी डीलरशिप है मारुति सुजुकी की। अहमदाबाद में जो है हमारा बोपल में, वस्त्राल के अंदर, चिलोड़ा और चांगोदर, ठक्कर नगर, यहाँ पर हमारे शोरूम्स हैं और वर्कशॉप्स हैं। और अहमदाबाद के अंदर मारुति सुजुकी का ये जो डीलरशिप है, पूरा चेन जो है वो मैं देखता हूँ। और अभी रिसेंटली जो है एक बहुत ही दुखद जो है Bollywood के अंदर इंसिडेंस हुआ सुशांत सिंह जी का, और उन्होंने आत्मविलोपन किया। बहुत ही बहुत ही ये दुखद बात है। और हमने ये भी ऑब्ज़र्व किया है, अभी जैसे रिसेंटली जो है आप देखेंगे तो टेंथ और ट्वेल्थ का रिज़ल्ट भी जो है डिक्लेयर हुआ है। तो न्यूज़पेपर जब भी हम खोलते हैं तो जब भी ये जो समय होता है, ये दौर होता है, उस समय में हम ऑब्ज़र्व करते हैं कि काफ़ी सारे ऐसे लड़के होते हैं जो कमज़ोर दिल के होते हैं, गलत रिज़ल्ट आने की वजह से या कम मार्क्स आने की वजह से सुसाइड कर लेते हैं। मैं अनिल चुंच, मैं अपनी कुछ दिल की बात जो है वो शेयर करना चाहता हूँ। मैंने भी स्कूलिंग किया और स्कूल के दरमियान जो है एट्थ स्टैंडर्ड में पहली बार जो है लाइफ में मैंने एक्सपीरियंस किया कि कुछ सब्जेक्ट्स के अंदर मैं फेल हो गया था। और पहली बार ऐसा होने की वजह से मैं अपने आप में इतना शर्मिंदगी फील कर रहा था कि मैं बर्दाश्त नहीं कर पाया, अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाया। और एक दिन मैंने ऐसा ठाना कि ये रिज़ल्ट मैं अपने पेरेंट्स को वगैरह शो नहीं कर पाऊँगा और मैं सुसाइड कर लूँ। सुसाइड करने के लिए नियरेस्ट स्पॉट बहुत ज़्यादा फेमस हुआ करता था कांकरिया। हमने ऐसा डिसाइड कर लिया, मेरे साथ में और भी मेरे दोस्त दोस्त थे, उनको भी मैं लेकर के गया जिनके कम मार्क्स आए थे और जो फेल हुए थे कुछ सब्जेक्ट्स के अंदर। सो हमने ऐसा डिसाइड किया कि हम सुसाइड कर लें। मैं ये कहना चाहता हूँ, सिर्फ सुसाइड कर देना वो एक फ़ाइनल सॉल्यूशन नहीं है। एट्थ स्टैंडर्ड में अगर मैंने वो कदम अगर उठाया होता, वो उस समय में मेरे परिवार ने जो है काफ़ी अच्छा सा सपोर्ट दिया, मेंटल सपोर्ट दिया मुझे। उसके बाद में एक बार और दोबारा ऐसा रिपीट हुआ जब नाइन्थ स्टैंडर्ड के अंदर, लेकिन वो जो लर्निंग मुझे मिला, वो लर्निंग के बाद में मेरे जो भी कलीग्स हैं, मेरे पेरेंट्स हैं, मेरे फैमिली मेम्बर्स हैं, उन्होंने जिस तरीके से मुझे सपोर्ट किया और प्रोत्साहन दिया, और एक वो माइंडसेट से मैं बाहर आया और उसके बाद में जो उसके अंदर परिवर्तन आया वो इतना ज़्यादा पॉजिटिव था कि एक तरफ वो माइंडसेट सुसाइड वाला जो है वो हमेशा के लिए वॉश आउट भी हो गया मेरे दिमाग से। और उसके बाद में जो मैंने अपना विज़न बनाया, वो विज़न के अंदर मैं कभी भी आज दिन तक, आज एट्थ स्टैंडर्ड की मैं बात कर रहा हूँ और आज मैं 44 इयर्स का हूँ, ठीक है, एक कंपनी के अंदर CEO हूँ। सो दोबारा कभी पलट करके मैंने देखा नहीं। अगर मैंने वो गलत कदम उस समय में उठा लिया होता तो शायद आज जिस मुकाम पे मैं अभी आज की तारीख में हूँ, ये मुकाम मैं शायद कभी देख नहीं पाता। आज ऊपर वाले का आशीर्वाद है, मैं, मुझे किसी भी चीज़ की कमी नहीं है। मुझे बहुत बेहतरीन और सबसे बहुत ही अच्छी जो है मुझे बीवी है मेरे पास में, मेरे माता-पिता बहुत अच्छे हैं, मुझे एक अच्छा सा बेटा भी है। और हर खुशी जो एक इंसान चाहता है एक ज़िंदगी के अंदर, वो सारी खुशियाँ जो है मैं आज तक मतलब जो है ऊपर वाले के आशीर्वाद के साथ मैं हासिल कर चुका हूँ। अभी रिसेंटली मैं आपको एक और बात शेयर करना चाहता हूँ कि मैंने अपने एक नया बंगलो जो है मैंने रिनोवेट किया। उस रिनोवेशन के दौरान एक वो एक बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट फेज़ भी मैंने पार किया, जहाँ कुछ लोगों ने जो मेरे अपने थे उन्होंने मुझे धोखा भी दिया। जिनको जिनको भरोसे के साथ में मैंने काम दिया था उन्होंने मेरे साथ में बहुत बड़ी धोखाधड़ी की और लगभग पंद्रह लाख रुपए का मुझे नुकसान भी पहुंचाया। गलत माल सप्लाई कर दिया, सीमेंट का काफ़ी बड़ा इश्यू हुआ। और उस समय में भी दोबारा मेरे दिमाग में जो है ये सुसाइड करने का सोच जो है वो अंदर आई थी कि भाई ऐसे बहुत गलत हुआ मेरे साथ में और ऊपर वाले ने मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ करके मैं बहुत ही ज़्यादा अपने आप को मतलब जो है कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। और तब दोबारा से मुझे जो है ऐसी सोच आई कि यार मुझे अपने आप को ख़त्म कर देना चाहिए, क्योंकि पंद्रह लाख रुपए जो है मेरे लिए भी बहुत बड़ी रकम है, सामान्य बाबत नहीं है। लेकिन उसके उस वक्त भी मेरे परिवार ने मुझे बहुत अच्छा सा सपोर्ट दिया और वो मेंटल सिचुएशन से मैं बाहर निकल पाया। सो आज आपके सामने हूँ मैं। कभी भी हारना नहीं चाहिए इंसान को, जो है कभी भी हारना नहीं चाहिए। लाइफ जब तक हमारी आखिरी सांस चलती है तब तक जो है स्ट्रगल है और स्ट्रगल को फेस करना है। मेरे दादाजी हमेशा कहा करते थे कि जिस दिन आपका स्ट्रगल जो है ख़त्म हो जाएगा, जिस दिन आपको लग रहा है कि कोई संघर्ष नहीं है आपकी लाइफ के अंदर, तो आपकी तरक्की जो है रुक जाएगी। मैं हमेशा उनकी बात को जो है याद करता हूँ और जब भी, भी कोई भी संघर्ष जब मुझे फेस करने की बात आती है तब मैं समझता हूँ कि मैं तरक्की के रास्ते पे हूँ। और हमेशा से मुझे साथ मेरी बीवी का, मेरे बच्चों का, मेरे मदर फादर का, मेरे परिवार का बहुत अच्छा सा मिला हुआ है।
मैंने ये समझा है कि लाइफ का सक्सेस जो है वो सिर्फ और सिर्फ हमें सपोर्ट करता है एप्रिसिएशन का। काफ़ी सारे लोग होते हैं उनको एप्रिसिएशन नहीं मिलता है, मतलब कोई छोटा काम करता है, कोई बड़ा काम करता है, हर तरह के लोग होते हैं, लेकिन एप्रिसिएशन जो है वो अपने आप में बहुत बड़ा काम करता है। मैं ये कहना चाहूँगा, मेरी लाइफ के अंदर ये जो इंसिडेंट्स जो मैंने आपको शेयर किए हैं उसमें भी एप्रिसिएशन जो है परिवार की तरफ से एप्रिसिएशन जो मिला, मिला मुझे, उसकी वजह से आज मैं ये लेवल पे पहुंच पाया। सो, ऐसे काफ़ी सारे परिवार हैं या काफ़ी सारे दोस्त लोग होते हैं जो ऐसी छोटी-मोटी चीज़ों को अप्रिशिएट नहीं करते हैं, लोगों को प्रोत्साहन नहीं देते हैं और उसके चलते जो है डिप्रेशन में लोग आते हैं और ऐसे गलत कदम उठाते हैं। आज सुशांत सिंह जी ने एक जो Bollywood के बहुत ज़्यादा फेमस और बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल एक्टर में से एक हैं, उनकी लगभग तकरीबन सारी मूवीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी रही है। उसके बावजूद जो है जो कदम उन्होंने उठाया है वो वाकई में बहुत ज़्यादा मतलब दुखद है और एक तरह से पूरे समाज को एक थोड़ी सी मतलब एक दर्द का माहौल जो है उन्होंने वो पूरा छा गया है पूरे, पूरे भारत के अंदर। मैं रिसेंटली एक आपको एक और इंसिडेंट शेयर करना चाहता हूँ। मेरे एक बहुत अच्छे मित्र जो हैं, मेरे पड़ोसी भी है, जिनका मैं अभी फ़िलहाल नाम नहीं ले सकता, लेकिन सडन डेथ होने की वजह से जो है उनके परिवार के अंदर बहुत सारे नेगेटिव हलचल हो गई। उनका बेटा, उनके बेटी, उनका पूरा business, मतलब एक, एक इंसान की खोट जो होती है वो एक वो ऐसा परिवार वो ही समझ सकता है कि जब वो एक की पर्सन अपने फैमिली में से चला जाता है। तो मेरी सबसे दरख्वास्त है कि चाहे किसी भी तरह की परिस्थिति हो, चाहे कितना भी बुरा वक्त हो, अपने आप को संभालें। और परिवारजन को भी मैं एक ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि ऐसी कोई सिचुएशन के अंदर जो है वो ज़रूर से अपने फैमिली मेम्बर को उनको सपोर्ट करें, मेंटली सपोर्ट करें, उनको प्रोत्साहन दें, उनकी छोटी-छोटी चीज़ों को अप्रिशिएट करें और ऐसा गलत कदम उठाने से उनको रोकें। अगर हम साथ में रहेंगे तो डेफिनेटली बहुत अच्छा हम लोग प्रूव कर सकते हैं। जैसे मैं हूँ, मैं अपने आप में समझता हूँ कि अगर मैंने उस समय में अगर कोई गलत कदम उठाया होता तो शायद आज जो लेवल पे मैं हूँ वो लेवल मैं शायद देख नहीं पाता, या जो चीज़ें मेरे पास में मैंने हासिल की हुई है वो सारी चीज़ों से मैं वंचित रह जाता और मेरे परिवार जो है वो भी शायद डिप्रेशन में होते हैं, बहुत बड़ा गलत कदम उठाता अगर मैंने उस समय में कुछ गलत काम किया होता तो। सो मेरी एक रिक्वेस्ट है, अपने आप में एक आत्मनिर्भर भी बनिए, पॉजिटिव रहिए, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहिए और ऐसी सिचुएशन को जो है डट करके उसका सामना करिए और डिप्रेशन में मत आइए। Thank you so much.
Divyesh Nashid સાથે NS GUJARAT NEWS, અમદાવાદ.